वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल आज हमारा MS Word Office Circulated 7th Tutorial है और आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं कि हाउ टू चेंज डिफॉल्ट डॉक्यमेंट फॉल्ट रोकेशन इन MS Office Word कि हम कोई भी डॉक्यमेंट को सेव करना चाहते हैं वो बाइ डिफॉल्ट हम उसकी लोकेशन कैसे सेट कर सकते हैं कि हम जब भी उसको सेव करें वो उसी फॉल्ड में जाकर सेव हो सिरफ जस्ट अमिंट के लिए हम वैसे तो सेव कर सकते हैं यहाँ पर सिंपली आपने क्लिक करना है लेफ्ट कॉर्णर बे विंडो ऑप्शन के उपर तो यहाँ से आप सिंपली सेव कर सकते हैं यहाँ से आप अपना पाथ भी कोई भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं ठीक है अगर आप डिफॉल्ट इसको तिक्स करना चाहते हैं अपनी लोकेशन को कि आलवेज आपकी लाइफ टाइम इन फ्यूचर आपकी जो यहाँ यह यह लोकेशन फिक्स रहे तो आप उसको कैसे चेंज कर सकते हैं वह आज के वीडियो में डिसकस करेंगे सिंपली आपने वींडो वाली ऑप्शन पर क्लिक करना है यहाँ पर आपको ऋप्शन दिख रहा है Word Options Word Options पर आपने क्लिक करना है यहाँ पर आपके सामने एक उप्शन एक शो होगा Save Save पर जाना है और Save Documents के अंदर आपके सामने Default the File Location में आपको शो हो रहा है चीक है यहाँ से आपने Simply क्या करना है ब्राॉज पर क्लिक करना हैं ब्राउज पर क्लिक करने के लिए आपको डेमो के लिए एक save करके دिखाता हूं मैं just a mint के लिए चाहता हूं इसको मैं save करना desktop पर ही desktop के save करने के लिए एक simply new folder세 लिए कर लेता हूं new folder पे click करना के बाद मैं यहां पर इसका नाम रखतेता हूं MS Word Location MS Word Location के नाम से मैंने एक desktop पर ही एक folder बना लिया है इसको मैं simply OK गर दूँगा चीक है तो यहां पर मेरा जो path है वो आपको शो हो रहा होगा C Users HP Desktop MS Word Location simply आपने इसको OK कर देना है तो आपको जो by default जो location है वो set हो चुकी है आपको check करना है तो आपको क्या करना है simply इस file को आपने करना है save, save करने के लिए आप यहां से save का option यहां से भी select कर सकते है यहां से भी कर सकते है और control plus s भी कर सकते है तो simply मैं save पर click करता हूं तो save पर click करते ही मेरे पास यहां पर मेरे जो path है वो direct आगया है desktop पर ही ms word location तो यहां से मैं welcome to my channel के यहां पर नाम अठाकर यहां से मैं इसका rename कर जेता हूं first doc simply save करूंगा और यह जो file है मेरे यह उस folder में जाकर save हो चुकी है अगर आपको check करना है तो simply आपने desktop पर यह folder check करना है ms word location के नाम से folder है तो यह देखिए मेरा first doc यहां पर आकर save हो चुका है ठीक है गाइस तो आज का वीडियो इतना ही मिलते हैं next वीडियो में bye bye and thanks for watching